This is videoWaliSarkar भाई best tech फिर से वापस आ गई है और आज की इस वीडियो के अंदर ऐसे gadgets और ऐसी टेक्नोलॉजी के आइटम्स आपको दिखाने वाला हूं कि भाई मैंने भी ये बड़े मुश्किल से ना ढूंढ के इकट्ठी करके आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। मेरी कोशिश यही रहती है कि भाई यूनिक आइटम्स आप लोगों के लिए मिलें और ऐसी आइटम्स मिलें जो कि आप यूज़ करें तो आप याद करें कि भाई किसी ने रिकमेंडेशन दी थी। तो आज की इस वीडियो के अंदर भी जो प्रोडक्ट्स हैं सारी ही यूनिक होने वाली है। मैं एक और चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दूं कि जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और top कमेंट के ऊपर देखने को मिल जाएगा। अक्सर लोग डिस्क्रिप्शन नहीं खोल पाते तो हमने top कमेंट के अंदर भी लिंक जो है वो लगाना शुरू कर दिया है। इसके अलावा ये बात भी क्लियर कर दूं कि अगर आपने ज़्यादा चीज़ें ऑर्डर करनी है तो एक ऑर्डर में कर लीजिएगा ताकि आपको डिलीवरी चार्जेस एक पड़े। पहली प्रोडक्ट जो कि जिसके मैं शामिल करने वाला हूँ ये एक ऐसी प्रोडक्ट है जो मुझे रैंडमली मिली लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है और ये है एक टायर गेज। अब इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। ये बड़ी ही मज़ेदार किस्म की प्रोडक्ट है। आप नॉर्मल कीचेन्स भी जो है वो इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पर भी आपको ये कीचेन की फॉर्मेट में ही देखने को मिलती है, लेकिन इसको आपने अपने बाइक या गाड़ी के जो कीचेन है उसके तौर पर इस्तेमाल करना है, क्योंकि अगर आप इसको देखें गौर से तो उसकी दूसरी साइड पर ये ओपनिंग सी दी गई है और ये ओपनिंग इसलिए दी गई है भाई क्योंकि ये एक टायर प्रेशर मॉनिटर है। ये आपको पीएसआई के अंदर बता सकता है कि आपके टायर का क्या प्रेशर है। तो कभी अगर आपको फील हो रहा हो कि टायर पंचर हो रहा है या आपको फील हो रहा है कि हवा कम है तो आप बस इसको लगाएंगे और ये आपको डिजिटली बता देता है कि एग्जैक्टली कितने पीएसआई जो है आपके टायर के अंदर मौजूद है। यहाँ पर एक और चीज़ जो कि बड़ी मज़ेदार है वो ये है कि ये सिर्फ पीएसआई के अंदर नहीं बल्कि बार, उसके अलावा केपीए और उसके अलावा किलोग्राम के अंदर भी आपको जो मेजरमेंट है वो बता देता है। तो पाकिस्तान के अंदर तो ज़्यादातर मेरे ख्याल से जो टायर वाली शॉप्स है वो भी पीएसआई में ही आपका जो प्रेशर है वो मॉनिटर करती हैं। बट अगर आपकी गाड़ी कोई ऐसी गाड़ी है जिसके अंदर आपको डिफरेंट रीडिंग नज़र आ रही है तो आप उसके हिसाब से भी जो है वो चेकिंग कर सकते हैं। इसके अंदर सारी जो मेजरमेंट्स है वो मौजूद हैं और एक काफ़ी अच्छी क्वालिटी की प्रोडक्ट बन जाती है क्योंकि इसके अंदर बैटरी प्री बिल्ट इंस्टॉल्ड आती है तो आपको उसकी मसले नहीं आने वाले। आप एक कीचेन के तौर पर इस्तेमाल करेंगे और जब आपको जरूरत पड़ेगी ये ऑन का बटन दिया गया, आप इसको लगाएंगे, ऑन करेंगे और आपको आपका एग्जैक्ट प्रेशर जो है वो पता लग जाएगा। नेक्स्ट आइटम जो कि जिसके ऊपर शामिल करने वाला हूं ये है एक अरोमा डिफ्यूजर। आपने देखा होगा बहुत डिफरेंट टाइप के बड़े बड़े चार हजार, पांच हजार, दस हजार के अरोमा डिफ्यूजर्स आ रहे हैं जिसके अंदर आप हल्का सा ऑयल डालते हैं और उसके बाद वो खुशबू जो है वो निकाल देते हैं। इस तरह के बहुत ज़्यादा डिफ्यूज़र मार्केट के अंदर आए हुए हैं, लेकिन ये जो अरोमा डिफ्यूज़र है काफ़ी कम प्राइस टैग में आपको एक काफ़ी अच्छी क्वालिटी की जो प्रोडक्ट है वो प्रोवाइड कर देता है। ये यूएसबी बेस्ड अरोमा डिफ्यूज़र है। इसके बॉक्स के अंदर आपको पहले से मौजूद जो खुशबू है वो देखने को मिल जाती है। इसके अंदर जो खुशबू है वो सैंडलवुड की खुशबू दी गई है जो कि ऊद टाइप की खुशबू होती है, बट ऑब्वियसली क्योंकि ये एक अरोमा डिफ्यूजर है तो इसके अंदर आप अपनी मर्जी की जो फ्रेग्रेंस है वो भी लेके डाल सकते हैं। यहाँ पर इस साइड पर ये यूएसबी पोर्ट दी गई है और आप इसको किसी भी पावर बैंक के अंदर भी लगा सकते हैं या फिर आप इसको गाड़ी की यूएसबी पोर्ट के अंदर भी लगा सकते हैं। आपने जहां पर भी इसकी जो खुशबू है वो ऑन करनी है आप इसको लगा सकते हैं और उसके बाद आपने बेसिकली अपनी ये जो खुशबू है खोल के इसके अंदर डालनी है और ये स्लोली स्लोली उसको डिफ्यूज़ करता रहेगा और आपके जो एक महक है वो बनती रहेगी। यूजुअली जो अरोमा डिफ्यूजर्स हैं इनका फ़ायदा रहता है ओवर the traditional मैं कहूँगा एयर फ्रेशनर्स, वो ये रहता है आप एयर फ्रेशनर करते हैं ना रूम के अंदर तो पहले पंद्रह मिनट बहुत ज़्यादा खुशबू होती है और उसके बाद फिर ख़त्म हो जाती है। तो अरोमा डिफ्यूज़र का फ़ायदा ये होता है कि ये स्लोली स्लोली फ्रेगरेंस निकालता है और अच्छी बात यह है कि ये किसी भी फ्रेगरेंस के साथ चल सकता है। इसके साथ भी आपको फ्रेगरेंस मिल जाती है और आप बाद में जो अपनी मर्जी की फ्रेगरेंस है वो भी इस पर डाल सकते हैं। काफ़ी सिंपल सी दिखने वाली प्रोडक्ट है और काफ़ी अच्छा काम भी करती है। अगली प्रोडक्ट जो कि इसके ऊपर शामिल करने वाला हूँ ये उन बंदों के लिए है जो कि एक हाई क्वालिटी का कीचेन लेना चाहते हैं, लेकिन अगेन आपको भाई फंक्शनल कीचेन चाहिए। तो भाई ये प्रोडक्ट भी एक कीचेन ही है, लेकिन अगेन हम लोग सिंपल की चेन्स या सिंपल चीज़ें तो लेकर आते नहीं हैं। तो ये प्रोडक्ट भी दिखने में काफ़ी सिंपल लगती है, ये मेटल की बनी हुई है, इसका अच्छा वाला वेट है, तो काफ़ी हाई क्वालिटी लगती है। और अगर आप एक हाई क्वालिटी की चेन जो कि ज़रा लुक भी प्रोवाइड कर लेना चाह रहे थे तो आप डेफिनेटली इसको ट्राई आउट कर सकते हैं। यहाँ पर एक मेजरिंग स्केल टाइप की सिचुएशन भी दी गई है, तो आप किसी चीज़ को मेजर भी कर सकते हैं। और ये एक इंची टेप भी है जो कि किसी चीज़ को मेजर करने में भी आपकी हेल्प कर सकती है। और अगेन मैं ये कहूँगा कि भाई इंची टेप तो आपको कभी ज़रूरत पड़ी तो इसके अंदर आपको देखने को मिल ही जाएगी। इसकी जो लुक है ना वो भी बड़ी मिनिमल टाइप की लुक है। अगर आप गाड़ी के कीचन में डालते हैं तो ये देखने में एक क्यूब शेप जो है वो प्रोवाइड करता है। तो इसकी जो मूवमेंट है इससे ज़्यादा इसका जो डिज़ाइन है वो मुझे अट्रैक्टिव लगा है कि ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है और ये मुकम्मल तौर पर मेटल बिल्ड के अंदर आता है और काफ़ी वेट है इसका, तो काफ़ी हाई क्वालिटी का कीचेन है। और अगर आप एक हाई क्वालिटी कीचेन ढूंढ रहे हैं तो आप इसको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। अगली प्रोडक्ट जो कि जिसको मैं शामिल करने वाला हूँ ये उस बंदे के लिए है जो कि एक पोर्ट को एक्सटेंशन लगा के बहुत ज़्यादा चीज़ों को इस्तेमाल करता है। तो भाई ये जो प्रोडक्ट है ये उसी के मसले को सॉल्व करने वाली है। इसका एक लो क्वालिटी वेरिएंट मुझे नजर आया था और उसके बाद मैंने सोचा कि भाई इसके ऊपर रिसर्च करते हैं तो हमें ये हाई क्वालिटी वाला वेरिएंट जो है वो देखने को मिल गया था। ये देखने में काफ़ी अजीब सी लगती है और आपको एक नॉर्मल जो एक्सटेंशन आती है वही पहली नज़र में नज़र आती है, लेकिन असल रियलिटी ये है भाई कि ये प्रोडक्ट जो है ये नॉर्मल नहीं है। इसके एक साइड पर आपको ये ओपनिंग देखने को मिल जाती है जिसके थ्रू आप इसको किसी भी दीवार के अंदर लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपकी साइड्स पर दो पोर्ट्स दी गई हैं जो कि आपकी इस एक्सटेंशन को बेसिकली दो में डिवाइड कर देगी। बट मज़ेदार बात यह है कि ये फोल्डिंग यूएसबी सॉकेट है, which basically means कि इसके नीचे वाली साइड पर दो चार्जर भी जो है वो अवेलेबल कराए गए हैं। ये 10 एम्पेयर की पोर्ट्स हैं, तो ये दो चार्जिंग पोर्ट्स और ये दो आपकी एक्सटेंशन पोर्ट्स बन जाती हैं। तो आप एक ही एरिया से दो डिफरेंट डिवाइसेस भी लगा सकेंगे और ये दीवार के अंदर सीधा भी आप लगा सकते हैं और आप इसको दीवार के साथ फ्लश भी लगा सकते हैं। तो नॉर्मल एक्सटेंशन काफ़ी ज़्यादा जगह लेती है, जगह भी कम लेगी और इसके अंदर दो चार्जिंग की जो पोर्ट्स हैं वो भी आपको देखने को मिल जाती हैं। भाई अगली प्रोडक्ट जो कि जिसको मैं शामिल करने वाला हूँ ये उस बंदे के लिए है जो कि बहुत ज्यादा ऑनलाइन शॉपिंग करता है। अगर आप वो वाला बंदा है तो भाई अगली प्रोडक्ट आप लोगों के लिए खास तौर पर मैं लेकर आया हूँ। ये जो प्रोडक्ट है आ, ये मेरा एक दोस्त था दुबई के अंदर इस्तेमाल करता था। खैर एग्जैक्ट ये प्रोडक्ट तो नहीं थी बट इस टाइप की एक प्रोडक्ट थी, तो मुझे वहां से इसका आइडिया आया था और मैंने सोचा ये पाकिस्तान के अंदर भी अवेलेबल होनी चाहिए। ये बेसिकली एक बॉक्स ओपनर है। पहली चीज़ तो ये है कि इसके अंदर ये वाला जो कटर है ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मौजूद है और इसके अंदर एक बेसिकली स्प्रिंग लगाया गया है, तो ये काफ़ी हद तक सेफ है। और आप इसकी अगर लेंथ देखें तो नॉर्मल कटर काफ़ी लंबे होते हैं ना, उनका प्रॉब्लम ये रहता है कि जब आप उनके थ्रू कोई चीज़ ओपन करने की कोशिश करते हैं तो वो अंदर वाली चीज़ भी काट देते हैं। इसकी लेंथ इतनी ही रखी गई है कि जो मोटे से मोटा बॉक्स आता है ये उसको काट देता है, बट ये अंदर की चीज़ को डैमेज नहीं करता और जैसे ही आप इसको छोड़ते हैं ये वापस अंदर चला जाता है। बट इसका एक्चुअल कमाल जो है वो इसकी नीचे वाली साइड पर शुरू होता है, जहां पर अगर मैं इसको अनस्क्रू करूं तो आपको ये एक एरिया देखने को मिलता है जो कि काफ़ी हद तक मैं कहूँगा डैम्प है। बेसिकली ज़्यादातर कंपनीज जो हैं वो अपने पार्सल्स के ऊपर जो चीज़ें लिखती हैं वो थर्मल प्रिंटर के थ्रू लिखती हैं और इसका फ़ायदा ये है कि अगर आप इसको किसी थर्मल प्रिंटर वाली चीज़ के ऊपर मारते हैं तो ये उसको कर देता है रिमूव। अगर आप मेरी तरह का बंदा है जिसको प्रॉब्लम होती है कि भाई आपके पार्सल के ऊपर आपका नंबर, मोबाइल नंबर, आपके घर का एड्रेस सब कुछ लिखा हुआ है, तो भाई आप एक बार इसको थर्मल प्रिंटर के ऊपर जो पार्सल है उन पर मारेंगे तो ये उसको ऑटोमेटिकली रिमूव कर देगा। अब ये नॉर्मल प्रिंट के ऊपर तो काम नहीं करता, तो अगर आप नॉर्मल प्रिंटिंग की बात करते हैं उसमें काम नहीं करेगा, बट वो वैसे भी पेपर के ऊपर हुई होती है, वो स्टिकर पे होती नहीं है, तो उसको तो आप वैसे भी फाड़ सकते हैं। जो थर्मल प्रिंटर वाला होता है वो बिल्कुल उसके ऊपर प्रिंट हुआ होता है, उसको रिमूव करना भी अजाब बन जाता है क्योंकि वो स्टिकर सा होता है। तो उसके लिए ये बहुत अच्छी ऑप्शन है और अगर आप एक अच्छा हाई क्वालिटी बॉक्स कटर देख रहे हैं तो आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। टू इन वन प्रोडक्ट है, अगेन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है और आपकी प्राइवेसी को काफ़ी हद तक सिक्योर बना देती है। अगली प्रोडक्ट जो कि जिसके वो शामिल करने वाला हूँ, ये एक ट्वेंटी इन वन टूल है। ये बेसिकली एक छोटा सा गैजेट है जो कि at a single time 20 different tools को अपने अंदर लेकर आता है। ये असल में देखने में तो एक कार्बिनर टूल लगता है जिसको आप अपने बैग वगैरह के साथ लटका सकते हैं। यहाँ पर इसकी जगह दी गई है ताकि आप इसे कहीं पे भी लटका सकें। इसके एक साइड पर आपको ये स्केल देखने को मिल जाता है जो कि इंच के अंदर आपकी किसी भी चीज़ को मेजर कर लेगा। यहाँ पर दूसरी साइड पर अगर आप देखते हैं तो आपको एक वायर कटर देखने को मिल रहा है, तो अगर आपने वायर को छीलना हुआ वो भी कर सकते हैं। इसको अगर मैं घुमाता हूं तो आपको नजर आएगा कि इसके नीचे वाली साइड पर दो नट्स की ऑप्शन भी दी गई है ताकि आप नट वगैरह टाइट करने हो तो आप वो भी कर सकें। यहाँ पर चार मुंह वाला पेचकस भी दिया गया है और उसके भी दो डिफरेंट डिजाइन दिए गए हैं। यहाँ पर सीधे मुंह वाले पेचकस की भी ऑप्शन दी गई है और उसमें भी अगेन आपके पास दो ऑप्शन आ जाती है, बड़े वाला मुंह भी अवेलेबल है और अगर आप कोई छोटी चीज़ कोई ऐनक वगैरह टाइट करनी है तो उसके लिए भी जो ऑप्शन है वो दी गई है। तो यहाँ पर मीडियम मैक्सिमम उस चीज़ की भी जो ऑप्शन है वो अवेलेबल है। इसके अंदर वाली साइड पर अगर आप देखते हैं तो एक और कटर दिया गया है जो कि किसी चीज को सीधा छीलने के लिए इस्तेमाल में आएगा। इसके अंदर बॉक्स खोलने के लिए भी खास तौर पर टूल दिया गया है और उसके अलावा नीचे वाली साइड पर ये फाइलर भी दिया गया है जिसके थ्रू आप अपने नाखून भी फाइल कर सकते हैं और अगर आप किसी चीज को भी रगड़ना चाहते हैं तो बैक साइड पर ये फाइलर भी दिया गया है। मजेदार बात यह है कि ये एज अ कीचेन टूल भी काम कर सकता है, तो आप इसको कार्बिनर अपने बैग से भी लटका सकते हैं और आप अपनी चाबियों के अंदर डाल लें जब मौके पर जरूरत पड़ेगी। आपके पास सारे पेचकस भी अवेलेबल होंगे, आपके पास ये नट कसने वाली टूल भी अवेलेबल है, आपके पास कटर भी अवेलेबल होगा, तार छीलने के लिए भी टूल अवेलेबल है और उसके अलावा एक इंची का स्केल जो है वो भी अवेलेबल है। तो ओवरऑल एक काफी हैंडी प्रोडक्ट है जो कि बहुत ज्यादा काम करती है। अगली प्रोडक्ट जो कि लिस्ट के ऊपर शामिल करने वाला हूं, ये एक ऐसी आइटम है जो कि मैंने काफी पहले देखी थी, काफी पॉपुलर आइटम है, बट इसको भी मैंने मंगवाया है क्योंकि मुझे पर्सनली पसंद आई थी एंड I decided कि भाई ऐसी कोई भी आइटम जो मुझे पर्सनली यूज़ में पसंद आती है ना, उसको मैं कोशिश करता हूँ कि यहाँ पर आपको दिखा दूँ। ये बेसिकली एक आइस क्यूब मेकर है। इसका जो डिज़ाइन है वो कुछ इस तरह का दिया गया है। आप अगर बर्फ़ बनाना चाहते हैं तो ये उसी काम के लिए दिया गया है। इसके अंदर वाली साइड पर आपको ये प्लास्टिक की जो एरिया है ये देखने को मिल जाता है। तो आपने करना ही कुछ यूँ है कि आपने इसको थोड़ा सा फिल करना है, उसके बाद आपने इसके अंदर ये जो एरिया है ये लगा देना है और इसको फ्रीजर में जमने के लिए रख देना है। इसका कमाल यह है कि ये एक तो बहुत जल्दी जम जाता है, उसके बाद जमने के बाद जब आपने इसको निकालना है तो आपने इसे कुछ इस तरह करके निकाल लेना है और उसके बाद जब आप इसको स्क्वीज करेंगे तो आपका जो बॉक्स है वो ऑटोमेटिकली बर्फ़ से भर जाएगा। ये कोई बहुत बड़े आइस क्यूब्स तो क्रिएट नहीं करता, बट अगर आप मेरी तरह का बंदा है जो कि काफ़ी आलसी है तो ये झंझट आपका ख़त्म कर देता है। आपके एटलीस्ट दो तीन ड्रिंक्स के जो बर्फ़ है ना वो इसके अंदर आ जाती है और इसी के ऊपर ढक्कन भी अवेलेबल है, तो आप इसको ही एज आ आइस जार भी जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और चीज़ जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है वो ये है कि इसके सेंटर वाले एरिया में भी आप जो बर्फ़ है वो जमा सकते हैं। तो आप बेसिकली एक बड़ा जो बर्फ़ का क्यूब है वो निकालेंगे और उसके अलावा जो छोटे छोटे क्यूब्स हैं वो आप यहाँ से निकाल लेंगे, तो आपके दोनों जो काम है वो एक छोटे से एरिया में कंप्लीट हो जाते हैं। मज़ेदार बात यह है कि ये एक जार के तौर पे भी काम करता है, तो वो वाली चीज़ भी काफ़ी रिलैक्सिंग है। एक और चीज़ जिसके लिए इस्तेमाल हो सकता है वो ये है कि आपकी अगर कोई बड़ी बोतल वगैरह है तो आप उसको भी डायरेक्टली इसके अंदर डालकर ठंडा कर सकते हैं और उसके इर्द गिर्द की जो बर्फ़ है वो ऑटोमेटिकली उसको ठंडा करती रहेगी। तो आप कोई कैन वगैरह भी इसके अंदर डाल कर रख सकते हैं ताकि वो भी जो है वो ठंडा होता रहे और आप अपनी बर्फ़ जो इसके थ्रू बनी हुई है उसके थ्रू भी उसको ठंडा कर सकते हैं। तो आप डायरेक्टली इसके अंदर लिक्विड वगैरह भी पोर्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी ऑल इन वन टाइप की प्रोडक्ट है जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर अगली प्रोडक्ट जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं, ये एक ऐसी प्रोडक्ट है जो कि जब ज़रूरत पड़ेगी आपको तो ये आपको सेल्फ डिफेंस और उसके अलावा काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट टूल्स भी प्रोवाइड कर देती है। बेसिकली ये एक की चेन है जो कि काफ़ी हाई क्वालिटी का बनाया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एसिड टाइप की फिनिश भी दी गई है और ये मुकम्मल तौर पर मेटल का बनाया गया है, तो काफ़ी हाई क्वालिटी फिनिश है। यहाँ पर इसके एक साइड पर आपको ये कटर देखने को मिल जाता है जो कि आप एज अ बॉक्स ओपनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप इसको दूसरे कामों के लिए भी इस्तेमाल में लेकर आ सकते हैं। कोई लड़ाई वगैरह हो जाए तो आपके पास अपने सेल्फ डिफेंस के लिए कोई टूल भी मौजूद है। उसके अलावा अगर आप इसके बैक साइड पर देखते हैं तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः छः डिफरेंट स्क्रू ड्राइवर हेड्स दिए गए हैं जो कि सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज्ड हैं। तो यहाँ पर चार मुंह वाला भी मौजूद है और बाकी टूल्स भी मौजूद हैं। इनको बेसिकली आपने रिमूव करना है और इसके ऊपर वाली साइड पर ओपनिंग दी गई है जहां पर आप इनको इंसर्ट करके कोई भी चीज़ जो है वो टाइट वगैरह कर सकते हैं। तो आपके पास हमेशा एक पेचकस की जो ऑप्शन है वो अवेलेबल रहेगी। अगेन एक हाई क्वालिटी का की चेन है जो कि मल्टी फंक्शन की सपोर्ट आपको प्रोवाइड करता है, तो आप इसको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने इस वीडियो के अंदर बताए हैं वो सब डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो आप एक लाइक कर दीजिएगा। हमारी भी कोशिश है कोई सब्सक्राइबर्स के ऊपर बढ़ जाए तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज़।